MIT App Inventor में फिंगर गोल्फ का ये गेम बनाना सीखते हैं। इस गेम में प्लेयर फिंगर से बॉल को फ्लिक करेगा। गेम का ऑब्जेक्टिव है दो ऑब्स्टिकल्स को अवॉइड करते हुए बॉल को गोल्फ होल में डालना है टेन से कम स्ट्रोक्स में। मैं MIT App Inventor में जाके स्टार्ट न्यू प्रोजेक्ट कह रहा हूँ और प्रोजेक्ट का नाम दे रहा हूँ फ्लिक गोल्फ बिना स्पेस के। तो यहाँ सबसे पहले हम जो हमारे गेम का यूआई है वो बनाते हैं। हम चाहते हैं कि एक कैनवस हो यहाँ पे जो हमारा गोल्फ ग्रीन हो। तो उसके लिए मैं ड्राइंग एंड एनिमेशन में जाके एक कैनवस ड्रैग एंड ड्रॉप कर रहा हूँ और मैं कह रहा हूँ कि इसकी जो हाइट है वो फिल पेरेंट और इसकी जो विड्थ है वो भी फिल पेरेंट और इसका जो कलर है ये गोल्फ ग्रीन है तो मैं ग्रीन दे रहा हूँ। आप कस्टम में जाके कुछ भी कलर स्कीम बना सकते हैं। फिर हमारे को यहाँ पर एक होल चाहिए, तो उसके लिए मैं ड्राइंग एंड एनिमेशन में ही बॉल में जाके एक बॉल ड्रैग एंड ड्रॉप कर रहा हूँ। इस बॉल का रेडियस मैं दे रहा हूँ 15 और इसकी स्पीड है ज़ीरो और ये इसको आप जहाँ पर भी पोजीशन करना चाहते हैं अपने गेम के हिसाब से। फिर हमारे को नेक्स्ट चाहिए एक गोल्फ बॉल, तो मैं फिर से ड्राइंग एंड एनिमेशन में बॉल को एक एक और ball drop drag and drop कर रहा हूँ। इसका मैं रेडियस दे रहा हूँ टेन ताकि ये जो है ये हमारे होल में अंदर जा पाए और इसके बाद मैं इसका कलर कर रहा हूँ वाइट। फिर मैं इन ऑब्जेक्ट्स को रीनेम कर रहा हूँ, तो मैं जो बॉल वन है इसको रीनेम कर रहा हूँ होल और जो बॉल टू है इसको मैं रीनेम कर रहा हूँ गोल्फ बॉल। इसके बाद गोल्फ बॉल में अगर हम अंदर इस कंपोनेंट की प्रॉपर्टीज़ देखते हैं तो हमारे पास एक कंपोनेंट है स्पीड और एक कंपोनेंट है इंटरवल। तो इंटरवल का मतलब है कि जो बॉल है उसकी पोजीशन कितने मिली सेकेंड्स में अपडेट होती रहे। तो यहाँ पर मैं वैल्यू दे रहा हूँ हंड्रेड की, कि बॉल की जो पोजीशन है वो हर हंड्रेड मिली सेकेंड्स में अपडेट हो। फिर हम जो फ्लिक का एक्शन है जो डिटरमिन करेगा कि जब जब यूज़र बॉल को फ्लिक करेगा तो बॉल जो है वो किस डायरेक्शन में और किस स्पीड में जाए, इसकी प्रोग्रामिंग करना सीखते हैं। तो मैं ब्लॉक्स में जाके गोल्फ बॉल कंपोनेंट सेलेक्ट कर रहा हूँ और मैं ये प्रोग्रामिंग ब्लॉक ला रहा हूँ when golf ball dot flung. यहाँ से हम स्पीड और हेडिंग डायरेक्शन जो है ये डिटरमिन करना चाहते हैं। तो हम वापस गोल्फ बॉल में जाकर एक सेटर स्टेटमेंट ला रहे हैं कि गोल्फ बॉल की जो स्पीड है वो क्या हो। तो मैं स्पीड पे हवर करके गेट स्पीड ला रहा हूँ और इसी को डुप्लीकेट कर रहा हूँ।
और स्पीड में ड्रॉप डाउन में जाके हेडिंग सिलेक्ट कर रहा हूँ और यहाँ पे गेट स्पीड के बदले गेट हेडिंग ला रहा हूँ। तो इसको हम अब ट्राई करके देख सकते हैं कि हम कनेक्ट में जाके ए आई कंपेनियन से हम कनेक्ट कर रहे हैं। तो मैं ऑलरेडी कनेक्ट कर चुका हूँ। तो ये हमारा यूआई है और अगर मैं बॉल को फ्लिक करता हूँ तो ये इस तरीके से फ्लिक हो रही है। अभी इसके साथ दो इश्यूज़ हैं। हम इसकी स्पीड डेफिनेटली कंट्रोल कर सकते हैं, पर अभी इशू क्या है कि जब ये एज को टकरा रही है तो ये बाउंस नहीं हो रही है, ये बॉल जो है वो एज के साथ ही चिपक जा रही है। तो हम इसको पहले यहाँ पे ठीक करते हैं। तो मैं वापस गोल्फ बॉल में जाके यहाँ से मैं ला रहा हूँ प्रोग्रामिंग ब्लॉक कि when as is reached, और मैं गोल्फ बॉल में जाके कह रहा हूँ, तो हम यहाँ कह रहे हैं कि जब गोल्फ बॉल अगर एज रीच हो जाए तो उसको बाउंस का जो फंक्शन है उसको इम्प्लीमेंट कर देना। तो हम इसको वापस टेस्ट करके देखते हैं। तो मैं फ्लिक कर रहा हूँ और अब क्या हो रहा है कि बाउंस तो हो रही है बॉल, पर अब ये नॉन स्टॉप चलती जा रही है कि ये रुकेगी नहीं। तो हमारे को इस, इसको चेक करना पड़ेगा। इसके लिए हम डिज़ाइनर में जाकर यहाँ पर सेंसर्स में जाकर एक क्लॉक का फंक्शन ला रहे हैं। क्लॉक एक टाइमर की तरह है जो पीछे कॉन्स्टेंटली चल रही है। तो ये जो है ये कंपोनेंट ऐड हो गया, पर ये हमारे यूआई में नहीं आया क्योंकि ये नॉन विजिबल कंपोनेंट है। तो फिर हम वापस ब्लॉक में जा रहे हैं और अब हम क्लॉक वन को सिलेक्ट करके हम ला रहे हैं कि हम चाहते क्या हैं कि जब वो बॉल फ्लिक हो तो ये जो टाइमर है कॉन्स्टेंटली चेक करे बॉल की स्पीड। अगर बॉल की स्पीड फ्लिक होने के वजह से वो फास्ट होगी तो जब एक सर्टन वैल्यू से फास्ट होगी तो हम चाहते हैं कि वो कॉन्स्टेंटली कम होती रहे, और अगर एक वैल्यू से कम है तो उसके बाद वो बॉल रुक जाए। तो इसकी प्रोग्रामिंग करते हैं। तो हम कंट्रोल में जाके एक if then else का ब्लॉक ला रहे हैं और हम यहाँ पे बॉल की स्पीड चेक करना चाहते हैं। तो गोल्फ बॉल में जाके हम स्पीड ढूंढ रहे हैं। तो स्पीड, और हम क्या चाहते हैं कि अगर ये एक वैल्यू से कम हो तो मैं मैथ्स के ऑपरेटर में जाकर इक्वालिटी को अगर मैं ड्रॉप डाउन कर रहा हूँ तो हम यहाँ पर एक ग्रेटर देन वैल्यू चेक करना चाहते हैं। हम कह रहे हैं कि अगर गोल्फ बॉल की स्पीड जो है वो greater than a certain value हो, let's say greater than point five है फ्लिक होने के बाद, तो अगर ये कंडीशन ट्रू हो तो क्या करना, इसको कॉन्स्टेंटली कम करते रहना। तो हम फिर मैथ्स के ऑपरेटर में जाकर एक माइनस का ऑपरेटर ला रहे हैं और हम कह रहे हैं गोल्फ बॉल स्पीड जो है उसको सेट करना कि whatever is the current golf golf ball speed minus point five.
और हम दूसरा यहाँ कह रहे हैं डुप्लीकेट करके कि एल्स अगर वो लेस देन पॉइंट फाइव है तो क्या करना कि सीधे ही इसको हम कह रहे हैं, इन दोनों को मैं डिलीट कर रहा हूँ, और हम कह रहे हैं कि सेट इट टू ज़ीरो यानी जस्ट स्टॉप द बॉल. तो अब मैं यहाँ पे फ्लिक करता हूँ बॉल, तो हमारी बॉल एज पे बाउंस हो रही है। ये अभी भी काफ़ी देर बाद रुक रही है, तो हम इसके लिए इसको ठीक करने के लिए क्या करते हैं कि हम वापस डिज़ाइनर में जाके जो हमारा क्लॉक का जो टाइम इंटरवल है इसको कम कर देते हैं। तो इसको मान लीजिए हंड्रेड कर देते हैं और अब अगर हम टेस्ट करते हैं तो हमने फ्लिक किया। अब अगर हम चाहते हैं कि ये बॉल की स्पीड जो है अब ये काफ़ी ज़्यादा ही कम हो गई है, तो इसको बढ़ाने के लिए हम क्या कर सकते हैं, हमारे पास दो तरीके हैं। या तो हम जो बॉल का हमारा टाइम इंटरवल है इसको चेंज कर दें, या फिर हम यहाँ स्पीड में जाके स्पीड को मल्टीप्लाई कर दें कि जो भी स्पीड की वैल्यू है उस उसका कोई मल्टीप्लायर डाल दें। तो मैं अभी जो है डिज़ाइनर में जाकर गोल्फ बॉल में जाके इसका टाइम इंटरवल जो है ये हंड्रेड कर रहा हूँ, इसको टेन कर रहा हूँ, और अब हम टेस्ट करके देखते हैं। आपको जो भी पसंद हो उसको इस तरीके से कंट्रोल कर सकते हैं, या तो इंटरवल चेंज करके या फिर ब्लॉक्स में जाके आप गेट स्पीड को यहाँ पे कोई मल्टीप्लायर डाल सकते हैं। नेक्स्ट हम सीखते हैं कि हम कैसे जब ये बॉल जो है ये होल से कोलाइड करे तो हम कहें कि वो जो पर्टिकुलर राउंड है वो फिनिश हो गया है, बिकॉज जो ऑब्जेक्टिव है वो है कि बॉल को हमारे को उस होल में डालना है। तो इसके लिए हम होल को सिलेक्ट कर रहे हैं। तो हम यहाँ क्या चाहते हैं कि जब होल जो है बॉल उससे कोलाइड करे, तो ये जो अदर का फंक्शन है हम इसको डिफाइन करना चाहते हैं कि ये अदर क्या है। So other has to be the golf ball. तो ये कंडीशन के लिए हम चेक करने के लिए हम कंट्रोल में जाके एक इफ़ देन का स्टेटमेंट ला रहे हैं और हम कह रहे हैं हम इक्वालिटी चेक करना चाहते हैं कि ये जो अदर जो है कि वो गेट अदर जो है उसको सेट कर देना एज दी बॉल। तो हम यहाँ पर मैथ्स में एक इक्वालिटी ला रहे हैं और हम कह रहे हैं कि if get other is equal to golf ball, और ये सबसे नीचे हमें मिलेगा गोल्फ बॉल, कि अगर जो कोलिजन हो वो गोल्फ बॉल के साथ हो तो क्या करना। तो हम चाहते हैं कि बेसिकली जो बॉल की स्पीड है वो ज़ीरो हो जाए और वो ऐसा लगेगा जैसे वो पर्टिकुलर राउंड जो है वो ख़त्म हो गया क्योंकि बॉल जो है वो होल के अंदर चली गई। तो फिर हम फिर से यहाँ जाके यहाँ सेट स्पीड ला रहे हैं। हम हम कह रहे हैं कि सेट द स्पीड टू, मैं डुप्लीकेट करके कह रहा हूँ, हम कह रहे हैं यहाँ पर set the speed to zero. तो हम अब इसको टेस्ट करके देखते हैं।
अगर हम अब इसको फ्लिक कर रहे हैं तो ये बाउंस हो रही है, पर अगर मैं इसको, ये जैसे ही बॉल जो है ये हमारे होल से कोलाइड हो रही है तो वो इंस्टेंटली जो है वो रुक जा रही है। पर हम चाहते क्या हैं कि वो थोड़ा अच्छा लगे और हम चाहते हैं कि वो बॉल जो है वो एग्जैक्टली होल के अंदर आ जाए। तो इसलिए हम यहाँ पर जब जैसे ही कोलिजन डिटेक्ट होगा, हम चाहते हैं कि जो हमारे होल के एक्स एंड वाई कोऑर्डिनेट्स हैं हमारी बॉल के सेम कोऑर्डिनेट्स हो जाएं। तो इसके लिए फिर हम यहाँ पर कह रहे हैं गोल्फ बॉल में जाके set golf ball X to basically ball ball का एक्स वही हो जो होल का एक्स है। तो हम यहाँ होल में जाके होल एक्स ला रहे हैं और इसी को हम डुप्लीकेट कर रहे हैं और हम यहाँ कह रहे हैं set Y to drop down से टू होल वाई। हम इसको टेस्ट करके देखते हैं। तो अब अगर मैं फ्लिक कर रहा हूँ तो ये अब होल के अंदर है। अगर बिल्कुल आप परफेक्शन चाहते हो और आप चाहते हो कि वो जो है वो एग्जैक्टली मिडल में आए तो हम वो भी कर सकते हैं। एकदम सेंटर में लाने के लिए हमारे को थोड़े से यहाँ पे और पिक्सल्स ऐड करने हैं। तो हम कह रहे हैं कि सेट एक्स टू जो भी एक्स की वैल्यू आ रही थी प्लस लेट्स से फाइव पिक्सल्स। तो मैं मैथ्स में जाके फिर एक प्लस का ला रहा हूँ और हम यहाँ कह रहे हैं set it to hole x plus let's say around five pixels और इसी को मैं डुप्लीकेट कर रहा हूँ। तो इसको हम x में डाल रहे हैं और यहाँ पर अब हम दूसरा हम y कर रहे हैं। तो हम कह रहे हैं कि अगर कोलिजन होगा तो बॉल की स्पीड ज़ीरो कर देना और बॉल के एक्स वाई कोऑर्डिनेट्स ऐसे सेट करना कि वो सेम एज होल के एक्स वाई कोऑर्डिनेट्स हों प्लस फाइव फाइव पिक्सल्स। तो हम इसको टेस्ट करके देख सकते हैं। तो मैं फ्लिक कर रहा हूँ और अब जो बॉल है वो जब होल के अंदर जा रही है तो लग, अच्छा लग रहा है यूआई में, यूज़र इंटरफेस में, कि वो प्रॉपरली होल के अंदर चली गई। अगले वीडियो में हम इस गेम को चैलेंजिंग बनाने के लिए इसमें दो ऑब्स्टेकल्स डालते हैं और एक रीसेट का बटन डालते हैं ताकि हर राउंड के बाद प्लेयर जो है एक नया गेम शुरू कर पाए और स्कोर डालते हैं।